नमस्कार, बोल के लब आजाद हैं तेरे, मैं Abhisar शर्मा। भारत के अंतर्राष्ट्रीय छवि के लिए ज्यादा नुकसानदेह कौन है, Rahul Gandhi या भारतीय जनता पार्टी सरकार? आप देख रहे होंगे मैं जब BJP सरकार कह रहा हूं तो मैं प्रधानमंत्री Narendra Modi की तस्वीर बता रहा हूं। कायदे से मेरा सवाल यह पूछना चाहिए कि भारत की नाक कौन कटवा रहा है, Rahul Gandhi या प्रधानमंत्री Narendra Modi? मगर जब हम प्रधानमंत्री Narendra Modi की बात करते हैं तो एक सरकार की बात करते हैं। इसीलिए मैं पूछ रहा हूं कि भारत की नाक कौन कटवा रहा है, Rahul Gandhi या BJP सरकार? न कोई ताकत, न कोई अदावत, और चाहे पूरा सिस्टम ही क्यों ना चाहे, तेरे बोल पर अंकुश नहीं डाल सकते। बोल के लब आजाद हैं तेरे। याद कीजिए दोस्तों, Rahul Gandhi कैम्ब्रिज में जाकर देश की आंतरिक स्थिति के बारे में कहते हैं तो इनका पूरा प्रचार तंत्र लग जाता है Rahul Gandhi को देशद्रोही बताने के लिए। पानी पी पी के हमला किया जाता है कि इस आदमी ने जाके देश की नाक कटवा दी, इस आदमी ने अंतर्राष्ट्रीय समुदाय से भारत में दखल देने की बात की, जबकि Rahul Gandhi का बयान एकदम साफ था। Rahul Gandhi ने कहा था कि ये हमारे आंतरिक मामले हैं और हम खुद इसे सुलझाएंगे। मगर प्रधानमंत्री Narendra Modi जो फ्रांस गए, क्या उसके बारे में कोई कुछ कहेगा? प्रधानमंत्री Narendra Modi के जाने से पहले ही European Parliament में तीन देशों के खिलाफ प्रस्ताव पारित होता है, किर्गिस्तान, वेनेजुएला और भारत। मैं आपको सुनवाना चाहूंगा दोस्तों कि European Parliament में प्रधानमंत्री Narendra Modi से और सरकारों से क्या अपील की जाती है। आपके स्क्रीन्स पर उनके नुमाइंदगी ये बात कह रहे हैं। उनके इस बयान में जो मैं आपको सुनाऊंगा वो ये कह रहे हैं कि भारत के अंदर पत्रकारों की आजादी, मानवाधिकार संगठनों की आजादी, सामाजिक कार्यकर्ताओं की आजादी खतरे में है। भारत के अंदर जिस तरह की सो कॉल्ड राष्ट्रवादी राजनीति रची जा रही है, उसके जरिए माइनॉरिटीज और नीची जाति के लोगों पर हमले किए जा रहे हैं। अभिव्यक्ति की आजादी पर अंकुश है। अब मैं आपसे पूछना चाहता हूं, अंतर्राष्ट्रीय जमीन पर European Parliament में प्रधानमंत्री Narendra Modi का इस तरह से जिक्र किया जा रहा है, क्या देश की आन बान और शान इससे बढ़ रही है? क्या इससे देश का राष्ट्रवाद बुलंद हो रहा है? सुनिए क्या कहा जा रहा है, अंग्रेजी में है, मैं इसका अनुवाद पहले ही कर चुका हूं। सुनिए क्या कहा जा रहा है।
Religious mi- uh, minorities and uh, human rights fighters. He, Always says that he is uh, an heir to Mahatma Gandhi. We all admire. He takes meditation time. He created a World Yoga Day. He seems kind and well-meaning, but in India, millions of Muslims and Christians suffer every single day because the government violates their most fundamental rights. The situation is serious. That's why the European Parliament must vote tomorrow on a very clear resolution. It has to be clear in denouncing the nationalist discourse of Mister Modi. The government has to fully respect fundamental freedoms, freedom of expression and religious freedoms for everyone. The
इस बयान की माने तो भारत में पत्रकारों की अभिव्यक्ति की आजादी पर खतरा है। जो इस सरकार से सवाल करता है उस पर निशाना साधा जाता है। ढेरों मिसालें इसकी। यहां एक एक बात जो कही गई है ये कोई बहुत अजूबी बात नहीं है, हमें पता है। यही नहीं दोस्तों, Manipur के अंदर जो हालात बद से बदतर चल रहे हैं उस पर भी टिप्पणी की गई है। उस पर कहा गया है कि Manipur में हालात खराब हैं, एक सौ तीस लोग मारे जा चुके हैं और मोदी सरकार इस पर कुछ नहीं कर पा रही है। विदेश सचिव ने इस मुद्दे पर कहा है कि यह भारत का अंदरूनी मामला है। मैं आपसे एक सवाल पूछना चाहता हूं, बिल्कुल अंदरूनी मामला है, बिल्कुल European Union को या European Parliament में इन्हें कोई अधिकार नहीं था इस मुद्दे पर टिप्पणी करने के लिए, मगर पत्रकारों की आजादी, सामाजिक कार्यकर्ताओं पर अंकुश, धार्मिक आजादी पर अंकुश। मैं आपको ढेरों मिसाल दे सकता हूं जहां पिछले चार साल से भीमा कोरेगांव मामले में लोग जेल में बंद हैं, स्टैन स्वामी की अंदर मौत हो जाती है, सुधा भारद्वाज, आनंद तेलतुंबड़े जैसे लोगों को जेल में बंद कर दिया जाता है। इस सरकार के आलोचकों पर इनकम टैक्स और ई डी की रेड्स की जाती हैं। जो पत्रकार सिर्फ अपना कर्तव्य निभाते हैं उन पर निशाना साधा जाता है। क्या गलत कहा गया है बताइए? और चलिए मान लिया Manipur पे नहीं बोलना चाहिए, वो हमारा आंतरिक मामला है, मगर क्या हमारे पास नैतिक अधिकार रह गया है European Parliament पर उंगली उठाने का? यह तस्वीर देखिए दोस्तों, यह वो दौर है जब धारा तीन सौ सत्तर हटा दी गई थी। यह वो दौर है जब कश्मीर जाने का अधिकार आम भारतीय को नहीं था, मगर भारत सरकार ने European Union के प्रतिनिधियों को बुलाया था और आप इस तस्वीर में देख सकते हैं उन्हें कश्मीर की यात्रा कराई गई थी। तो कश्मीर वाले मुद्दे पर तुम क्यों लेकर आए थे इनको? हुँ? जब तुम्हें लग रहा है कि European Parliament में प्रधानमंत्री Narendra Modi की आलोचना हमारे आंतरिक मामलों में दखल है, तो हमारे आंतरिक मामले में आप European Union को क्यों लेकर आए थे बताइए? यह सवाल है, इससे बचा नहीं जा सकता।
ये शर्तों पर विश्वगुरु नहीं बन सकते आप। यानी कि अमेरिकी संसद में प्रधानमंत्री Narendra Modi भाषण दें तो विश्वगुरु, वहां पर जब उनके भाषण पर दस्तखत कराते हैं वहां लोग, तो यहां का मीडिया यह झूठ बोलता है कि देखिए प्रधानमंत्री के ऑटोग्राफ लिए जा रहे हैं। सरासर झूठ। फिर से इस तस्वीर का जवाब दीजिए। कश्मीर में European Union के जो सदस्य हैं वो यहां हैं, और आप जानते हैं ये जो गोला मैंने किया हुआ क्यों किया हुआ है? क्योंकि उन्हें घुमाया था देविंदर सिंह ने, वो आदमी जो दो आतंकवादियों के साथ पकड़ा गया था दिल्ली जाते हुए, और उसने कहा था ये बहुत बड़ा खेल है, जब पुलिस ने उसे गिरफ्तार किया था। इसी आदमी ने इन तमाम लोगों को दौरा कराया था कश्मीर का। आप मुझे बताइए, क्या कोई अधिकार रह जाता है यह कहना कि वो हमारा आंतरिक मामला है? और यह शर्तों के साथ विश्वगुरु कोई कैसे बन सकता है भाई? हकीकत यह है कि ये तमाम मुद्दे मुंह बाहे खड़े हैं। फ्रांस का सबसे बड़ा अखबार लेमोंड ने जानते हैं क्या कहा है यहां पर? इसमें प्रधानमंत्री की कड़े शब्दों में आलोचना हुई है। पहली बात, प्रधानमंत्री ने दशकों से स्टेट स्पॉन्सर्ड वायलेंस, राज्य प्रायोजित हिंसा का इस्तेमाल किया है लोगों पर निशाना साधने के लिए। इसमें यह भी कहा गया है कि धार्मिक आजादी, पत्रकारों की आजादी पर अंकुश है, सामाजिक कार्यकर्ता अपना काम नहीं कर सकते क्योंकि यह सरकार हमला बोलती है। लेमोंड फ्रांस का के बड़े अखबारों में से एक है। अब बताइए क्या कहेंगे आप विश्वगुरु वाले मुद्दे पर? और फिर से वो सवाल मैं पूछना चाहूंगा कि अंतर्राष्ट्रीय तौर पर Rahul Gandhi देश की नाक कटवा रहे हैं या भाजपा सरकार? सवाल का जवाब दीजिए। ये शर्तों पर विश्व गुरु बनने की बात मुझे समझ नहीं आती है। एनआरआईज की मदद से, इंडियन टैक्स पेयर्स के पैसे से आप अंतर्राष्ट्रीय जमीन पर प्रधानमंत्री Narendra Modi की चुनावी सभाएं कराते हैं ऑस्ट्रेलिया में, अमेरिका में, और आप ये कहते हैं कि साहब देखिए विश्व गुरु दिखाई दे रहे हैं, भारत का जो है जलवा है। मगर ये जलवा क्या जब European Union इस तरह की बातें कर रहा है। दोस्तों, आज मैं आपको एक बात बताता हूं। अभी कुछ दिनों पहले मैंने एक वायरल वीडियो देखा था। उसमें एक व्यक्ति से इंटरव्यू किया जा रहा था कि भाई टमाटर के दाम बढ़ गए हैं, क्या कहना चाहेंगे? अब वो व्यक्ति एक अंधभक्त था, रिपब्लिक भारत देखता था। उसने कहा कि मोदी जी का काम नहीं है टमाटर के दामों पर नियंत्रण करना, मोदी जी तो विश्वगुरु बन रहे हैं। तो इंटरव्यू करने वाले ने कहा भाई किसने कहा वो विश्वगुरु बन गए? तो उसने कहा यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल ने कहा कि मोदी जी विश्वगुरु बन गए हैं।
मैं दावे के साथ कह सकता हूं, कोई भी अंतर्राष्ट्रीय संस्था, संयुक्त राष्ट्र बहुत दूर की बात है, किसी ने ऐसा दावा नहीं किया। और जब उससे पूछा गया कि भाई आप कौन सा चैनल देखते हैं, तो कहता है मैं रिपब्लिक भारत देखता हूं। इस तरह से झूठ के जरिए लोगों को ब्रेन वॉश किया जाता है, विपक्ष को देशद्रोही बता दिया जाता है। और जब यह खबर आती है जो अभी अभी मैंने आपको दिखाई, European Union की आलोचना की, तो इसे दबा दिया जाता है, या तो फिर यह कह दिया जाता है कि हमें परवाह नहीं है, यह हमारा आंतरिक मामला है, दखल मत दो हमारे आंतरिक मामलों में। अरे भाई, तो फिर बुलाया क्यों था उनको कश्मीर में? नहीं बुलाना चाहिए था। यह शर्तों पर थोड़ा ना होता है विश्वगुरु का गुणगान, ऐसा नहीं होता है। नई संसद का उद्घाटन हो जाता है तो राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू को आप साइडलाइन कर देते हैं। संगोल के सामने प्रधानमंत्री साष्टांग होते हैं तो एक मंत्री कहता है महाराजा जो है वो संगोल के सामने साष्टांग हो रहे हैं। आप देश के अंदर लोकतंत्र की धज्जियां बेशक उड़ा लीजिए, संगोल के सहारे प्रधानमंत्री को महाराजा बना दीजिए, पत्रकार जो आलोचना करता है उस पर लगातार निशाना साधते रहिए, ई डी के जरिए एक छोटे से डिजिटल प्लेटफॉर्म पर एक सौ चौदह घंटे की रेड मारते रहिए, मगर उससे रुतबा नहीं बढ़ने वाला है, रुतबा बिल्कुल नहीं बढ़ने वाला है। उल्टा आईना ही दिखाया जा रहा है कि आप अंदर से इतने सेंसिटिव हैं, इतने छुई मुई हैं कि आलोचना नहीं बर्दाश्त कर पाते हैं, सामना नहीं कर पाते हैं। Rahul Gandhi की राजनीति में जितनी भी कमियां हो, मगर कम से कम उस व्यक्ति पर लगातार हमला हो रहा है और वो जद्दोजहद कर रहा है अपने स्तर पर। उसकी तस्वीर को आप मुख्यधारा की मीडिया में नहीं देखते हैं, उस पर निशाना लगातार साधा जाता है, मगर वो व्यक्ति मुद्दों के साथ लगातार लगा हुआ है। कोरोना के कार्यकाल में मुद्दे उठाए, चीन के मुद्दे को उठाया, इकोनॉमी के मुद्दे को उठाया, अडानी के मुद्दे को उठाया, जो कि विपक्ष का काम है। मगर तुमने क्या किया उसके साथ? पहली बात, एक दुष्प्रचार चलाया कि इन्होंने विदेशी जमीन पर जाकर भारत की बेइज्जती की, तौहीन की, विदेशी ताकतों से कहा कि भारत में दखल दें, ऐसा कुछ नहीं हुआ। झूठ, सरासर झूठ। उसके बाद सांसदी चली गई, डेफेमेशन के मामले में दो साल की सजा सुना दी गई। जो जजेस सुना रहे हैं उनके फैसले भी भाई महान हैं। सावरकर का जिक्र किया जा रहा है फैसलों में, जिसका उस मामले से कोई लेना देना नहीं है। Rahul Gandhi को एक सीरियल ऑफेंडर बताया जा रहा है कि यह व्यक्ति तो बार बार इस तरह के अपराध करता है, जबकि और किसी मामले में उनका गुनाह साबित नहीं हुआ है।
तो एक व्यक्ति को आप अपने प्रचार तंत्र के जरिए हर जगह घेरें, अंतर्राष्ट्रीय मामलों में घेरें, घरेलू मामले में घेरें। जब वो आपके परम मित्र Gautam Adani पर सवाल करते हैं संसद में, उनकी आप स्पीच को ही नोच देते हैं, हर जगह से हटा देते हैं कई जगह से। तो ये आलोचना को लेकर थोड़ी हिम्मत दिखाइए। जैसे मैंने कहा ना, छुई मुई मत होइए, तभी आप विश्व गुरु होंगे जब आलोचना सहन कर पाएंगे। क्योंकि यही तो दुनिया कह रही है, चाहे लिमोंड हो चाहे European Parliament है, सब यही बात कह रहे हैं कि आप आलोचना नहीं बर्दाश्त कर पाते हैं। क्यों भला बताइए क्यों? अपने चाटुकारों से संवाद कायम करते हैं। मुझे इंटरव्यू देना तो बहुत दूर की बात है, मुझसे संवाद कायम करने की आपकी हिम्मत नहीं है। आइए मिलिए, बात कीजिए, मैं आपको बताऊंगा देश का एक और चेहरा, क्योंकि मुझे ऐसा लग रहा है कि देश के एक बहुत बड़ी हकीकत से आप दूर हैं या आपने आंखें बंद कर ली हैं। उससे मुंह मत मोड़िए। अभिसार शर्मा को दीजिए इजाजत। नमस्कार।